तुर्की ना इस्टाम्बूल खाते योजायल इंटरनेशनल तुर्की ओपन चेंग्पेंशिप नी स्पल्धा मा भाग लेनार वापी नी जेनियस क्रिट्ज ना चार विद्ध्याल थी ओए कोई विवित केटेगरी मां मेडल मेड़ा वे आता आज एंपेंशिप मां मेंटल मेर्स अने मेमरी ना नौ विशयोनी स्पल्धा योजवा मां अभियाती जेमां तेर देशोंना एकसो तेर साट ला विद्ध्याल थी ओए भाग लिद्धा मां वापी ना गुंजन वेस्तार म विवित केटेगरी मां मेडल मेडवी ने विजयता बनी शाड़ा आने वापी नौ नाम अंतर राश्टियेक अक्षार रोशन करिवा तो मैं हमेशा अपने घर में मेहनत करता था दो या लंबक दो या तीन घंटे मैं इसके पिछे रहता था अभी मैं जो इंटरनेशनल तर्की ओपन चैन्टेंशिप से जाके आया हूँ मैं अपने मेंटर मैच के सब्जेक्ट में कैरेंडर उसमें मैंने सिलवर मेडल हासिल किया है मैं थोर्ड स्टेंडर का विद्या थी हूँ दो कंटे इसके लिए मैंनत की थी और वहाँ पर मैंने बहुत सारे कंट्री के लोगों से कंपिटिशन किया था जिसके मेरा एडिशन में गोल्ड आया है वहाँ का एक्स्पीरिंट बहुत अच्छा था वहाँ ठड़ी भी बहुत थी गुंजन सेंटर से इस बार तर्की ओपन चैंपियंशिप जो हर साल इस्तामबूल में और्ग्राइस की जाती है जो मेंटल मैस के सब्जेक्ट्स उसमें होते हैं साथी में मेमरी के भी कुछ सब्जेक्ट्स होते हैं तो हर साल हमारी आके बच्चे उसमें पार्टिसिपेट करते हैं इस तरह भी गुंजन सेंटर से चार विद्या थी गए थे उन्होंने सहबा किया था और उन्होंने एक ब्रॉंज, एक सिल्वर और दो गोल्ड मेडल हासित किये हैं तो ये उपलब्दी हमेशा की तरह काविले तारीख है अब ताला है मैं सारिका शा जो यहां के सेंटर की फ्रैंचेस डिरेक्टर हुए तो इस तरह इस तरह हमेशा की तरह इंडिया ने सबसे जादा मेडल हासिल किया है तर्टी-सिक्स मेडल और टोटल 15 ट्रॉफीज, सौरी, 12 ट्रॉफीज हम लोगों ने हासिल किया है यह किस तरह का कमपोटिशन होता है जिसमें यह जो बच्चे है कैल्कुलेटर और पेपर पेन का सहायता लिए बगर मेंटली कैल्कुलेशन करते हैं उसमें अलग-अलग सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे अडिशन, मल्टिप्लिकेशन, डिविजन, स्क्वेर रूट, बाइनरी डिजीट्स, स्पीड कार्ट्स, यह मेमरी सब्जेक्ट्स हैं तो ऐसे फुल मिला के नौ सब्जेक्ट्स होते हैं जिसमें लोग पार्टिसिपेट करते हैं